नमस्कार दोस्तों, Ridein Motoworld के एक नई फ्रेश कमाल वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज हमारे साथ है Royal Enfield hunter 350, जो कि यहाँ पे रेट्रो मॉडल है। यहाँ पे इंडिकेटर देख के आपको पता चल ही गया होगा, यहाँ पे मतलब बहुत ही ज़्यादा बेसिक सा दिया गया है। प्राइस भी इसकी बहुत ज़्यादा कम है, मैं वीडियो में आगे बताऊँगा, वीडियो देखते रहिए। और यहाँ पे दोस्तों आपको सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिलता है, मतलब सिंगल डिस्क के साथ, जहाँ पे आपको स्पोक व्हील का सपोर्ट दिया गया है। हंड्रेड सेक्शन की सी एट टायर देखने को मिलता है जो कि सेवनटीन इंच का है। और यहाँ पे आपको फ्रंट में एबीएस भी देखने को मिलता है, जो कि अच्छी बात है। और सिंगल चैनल एबीएस और सिंगल डिस्क वेरिएंट है। यहाँ पे आपको पीछे ड्रम देखने को मिलेगा, वही मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत ही बेसिक पेंट स्कीम के साथ ये बाइक देखने को मिलता है। ब्लैक और सिल्वर दो कलर में ये बाइक मिलता है और इसको कहते हैं फैक्ट्री ब्लैक, और दूसरा वाला जो कलर है उसको भी फैक्ट्री सिल्वर कहते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, जो पुराने वाले जो बुलेट आते थे वहाँ पे जो गोल्डन लाइन के साथ जो पेंट स्कीम देखने को हमें मिलता था, कुछ वही पेंट स्कीम यहाँ पे यूज़ किया गया है। लेकिन इंजन यहाँ पे पूरी तरीके से ब्लैक आउट किया गया है, मतलब पाउडर कोटिंग किया गया है। तो यहाँ पे जो हीट का प्रॉब्लम जो होता है वो थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे कोई भी कॉस्ट कटिंग नहीं है। और यहाँ पे आप लोग देखिए E20 petrol को ये सपोर्ट करता है, मतलब B S six phase two वाले जो सीन हुआ है उसके साथ ये बाइक आता है, बिल्कुल नया बाइक है। ओडोमीटर आपको देखने को मिलता है, कोई भी गियर पोजीशन इंडिकेटर आपको देखने को नहीं मिलता है, जो कि आपको मेट्रो मॉडल में देखने को मिलता है। और यहाँ पे दोस्तों आपको रोटरी स्विच वगैरह देखने को नहीं मिलता है, जो कि आपको हायर प्राइस वाले मेट्रो वेरिएंट में आता है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए बहुत ही बेसिक सा रॉयल एनफील्ड, जो पुराना वाला रॉयल एनफील्ड का एक्चुअल लोगो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। जो चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है, आप लोग देखिए जे सीरीज़ की जो इंजन है, मतलब इसकी ऑन रोड प्राइस मैं बता देता हूँ one lakh seventy six thousand two hundred approx rupees है Kolkata में आज की डेट में। तो उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पे जो इंजन देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको सत्ताईस एन एम की मैक्स टॉर्क देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही लो आरपीएम पे अनलॉक हो जाता है। मतलब आपको साढ़े तीन सौ सीसी की ऐसी पावरफुल और हाई टॉर्क वाले बाइक one lakh seventy six thousand के आसपास देखने को नहीं मिलेगा, और वो भी रॉयल एनफील्ड के साथ, जहाँ पे सर्विस नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और आप लोग देख देख ही सकते हो यहाँ पे जो चैसी वगैरह है, जो सब कुछ जो स्विंग आर्म वगैरह है वो सब कुछ बहुत ही ज़्यादा अपडेटेड है, जैसे कि आपको हायर वेरिएंट में देखने को मिलता है कुछ वैसा ही है। यहाँ पे मुझे तो कोई कॉस्ट कटिंग नहीं लगा है, तो आप लोगों को अगर कुछ लगा है तो आप लोग मुझे बता सकते हो। यहाँ पे जो फुट रेस्ट वगैरह है, जो फुट पे है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और यहाँ पे दोस्तों आपको जो बेसिक सा इंडिकेटर देखने को मिलता है, इसको भी आप अपग्रेड कर सकते हो, जो मतलब मेट्रो वेरिएंट में आता है उससे। तो यहाँ पे आप लोग देखिए पीछे का जो सीन है इसको आप अपग्रेड नहीं कर सकते हो। वन ट्वेंटी सेक्शन के आपको टायर देखने को मिलता है। वैसे जो यहाँ पे मेट्रो वेरिएंट है वहाँ पे आपको 140 सेक्शन के टायर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि कॉन्टिनेंटल जी टी सिक्स फिफ्टी या इंटरसेप्टर में भी आपको वन थर्टी सेक्शन की टायर देखने को मिलता है और हंटर की जो मतलब ऊपर वाले वेरिएंट है वहाँ पे आपको 140 सेक्शन की टायर देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। यहाँ पे आप लोग देखिए जो ब्रेक लीवर है उसके ऊपर जो ग्रिप किया गया है थोड़ा सा ऑफ रोडिंग को फोकस करके बनाया गया है ताकि ग्रिप वगैरह काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो। और यहाँ पे आप लोग देखिए जो बार एंड वगैरह है इसको सेम सेम ही रखा गया है, लेकिन जो यहाँ पे स्विच की फील है जो मतलब कुछ है इसको बहुत ही बेसिक रखा गया है, ओल्ड बुलेट से शायद से लिया गया है। यहाँ पे मतलब कोई भी मिट्टी वाली चीज़ यहाँ पे नहीं यूज़ किया गया है। तो आप लोग अपना ओपिनियन शेयर कीजिए, आपको ये बाइक कैसी लगी है। अगर आपकी बजट है वन लाख एट्टी थाउजेंड के आसपास या उसके नीचे आप लोग एक बाइक देखना चाहते हो तो आप साढ़े तीन सौ सीसी की इस बाइक के साथ जाना चाहोगे या नहीं। और पावर भी यहाँ पे आपको काफ़ी डिसेंट सा ही देखने को मिलता है, इक्कीस बी एच पी के आसपास। और यहाँ पे आपको थर्टीन लीटर की फ्यूल टैंक देखने को मिलता है, जो कि आपको इनफ रेंज प्रोवाइड कर देगा, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ थर्टी फाइव के आसपास माइलेज देखने को मिल सकता है। यहाँ पे 177 केजी इसकी वेट है। और यहाँ पे दोस्तों आपको 800 सौ mm की सीट हाइट देखने को मिलता है, जो कि उतनी ज़्यादा कम तो नहीं है लेकिन ठीक है, मतलब 800 सौ mm बहुत ही ज़्यादा मतलब राइडर को एक्सेस करने के लिए ठीक ठाक सा बनाया गया है। अगर आपकी हाइट पाँच फुट छः इंच के ऊपर या नीचे है तो आप इस बाइक को इजीली एक्सेस कर पाओगे। तो भाई सस्ती बाइक अगर आप इसको कहना चाहते हो तो कह सकते हो, मतलब one seventy six thousand approx rupees में आपको मिल रहा है साढ़े तीन सौ सीसी की इंजन, जो कि रॉयल एनफील्ड के ट्रस्ट और बैजिंग के साथ आता है। तो इस हिसाब से दोस्तों यहाँ पे एक सस्ती बाइक हो गई, जहाँ पे दोस्तों आपको 200 सीसी की बाइक भी इस प्राइस पॉइंट पे देखने को मिल रहा है या डेढ़ सौ सीसी की बाइक भी इस प्राइस पॉइंट पे देखने को मिल रहा है। तो उस हिसाब से दोस्तों मैं इस बाइक को most value for money bike कहूँगा 2023 की मार्केट के हिसाब से। तो आप अपना ओपिनियन शेयर कर सकते हो और इस बाइक के बारे में आपको क्या अच्छी लगी वो बताइए। मुझे तो अच्छी लगी है दोस्तों इसकी इंजन, जिसमें कोई भी यहाँ पे कॉस्ट कटिंग नहीं किया गया है, मतलब जो आपको बुलेट में देखने को मिलता है ट्यूनिंग थोड़ा सा चेंज है, लेकिन यहाँ पे वही वाला इंजन आपको देखने को मिलता है। तो फिलहाल की वीडियो के लिए इतना ही। बताइए वीडियो में या इस बाइक में आपको क्या कुछ अच्छा लगा है, कमेंट में शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। Till then stay safe and keep riding.